हेलो स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे से होंगे। आज हम E V S टू का एक्सरसाइज करने वाले हैं और उस लेसन का नाम है Maratha sardar-the famous house of Bhonsle. मतलब भोसले परिवार के जो, अ, बहुत ही ब्रेव सरदार थे उनके बारे में हमें पढ़ना है। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बच्चों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो आपके दोस्त लोग हैं उनको भी बता दीजिएगा। ठीक है, इसमें मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा ताकि आपको याद करने में बहुत आसानी होगी। तो क्वेश्चन फर्स्ट है, fill in the blank choosing the correct option. आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। Among the famous families the Verul showed great bravery and enterprise. मतलब तो क्या आ गया यहाँ पे, भोसले। ठीक है, ये भोसले की जो, अ, फैमिली थी ये बहुत बहादुर थी। ठीक है, बी देखिए, Babaji Raje Bhonsle had two son Maloji and Vithoji. क्या नाम है, क्या आएगा यहाँ पे, बिठोजी आएगा। ठीक है, सी देखिए, that dash was a capable wazir of Nizam Shah. क्या आएगा, मलिक अंबर। क्या आएगा, मलिक अंबर। नेक्स्ट पढ़ते हैं, राइट द रिलेशन बिटवीन। तो आपको क्या बताना है, रिलेशन। तो यहाँ पे मालोजी राजे और बिठोजी राजे क्या थे, ब्रदर थे, भाई भाई थे। ठीक है, क्या थे, ब्रदर थे। शाहाजी राजे लखुजी राव जाधव, ये क्या थे, son in law and father in law. तो शाहाजी राजे ठीक है क्या थे, दामाद थे। अब लखुजी, लखुजी राव जाधव की बेटी का नाम क्या था, जीजाबाई। और जीजाबाई की शादी किससे हुई थी, शाहाजी राजे से। ठीक है, तो ये दाम, ये दामाद और ससुर का दोनों का रिश्ता था, son in law and father in law. ठीक है, फिर है शाहाजी राजे शरीफ जी, ये क्या थे, भाई भाई थे। शाहाजी राजे और शरीफ जी क्या थे, ये भाई भाई का रिश्ता था इनके अंदर, इनके, इनके पास। शाहाजी राजे और शरीफ जी क्या थे, भाई थे आपस में। बाबाजी राजे बिठोजी राजे, बाबाजी कौन थे, फादर थे, बिठोजी राजे का सन थे। मतलब ये जो बिठोजी राजे इनके बेटे थे। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे। मैच द पेयर्स, यहाँ क्या है? सिंधखेड़, तो सिंधखेड़ को आप मैच किससे कीजिएगा? जाधव से। किससे मैच करेंगे? जाधव से। फलटन के कौन से? निम्बालकर। हाँ, फलटन कौन थे? निम्बालकर। जावली के, जावली, जावली का जो राजा था किसका था? मोरे का था। मुधोल, मुधोल किसका राज था? घोर, घोरपड़े का था। किसका था? घोरपड़े। तो सिंधखेड़, जाधव, फलटन, निम्बालकर, जावली, मोरे, मुधोल, घोरपड़े। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Give the answer in one sentence, आपको ये वन सेंटेंस में आपको आंसर देना है। चलिए शुरू करते हैं। Who restored the temple of Grishneshwar, Grishneshwar to its original condition. मतलब एक मंदिर था जिसका नाम था घृष्णेश्वर, उसको किसी ने दोबारा अच्छे से बनाया। तो यहाँ लिखेगा, लिखेगा मालोजी राजे। तो जहाँ पे आप हु लिखा है वहाँ लिखेगा Maloji Raje restored the temple of Grishneshwar to its original condition. बहुत सिंपल है, हु के बदले लिखना मालोजी राजे, बाकी पूरा क्वेश्चन कॉपी कर देना। Which jagir was bestowed upon Maloji Raje by Nizam Shah. मतलब निजाम शाह, शाह ने मालोजी राजे को कौन सी जागीर दी थी? तो पढ़ते हैं जागीर ऑफ पुणे, सेकंड बी का है jagir of Pune and Supe Pargana. क्या? Jagir of Pune and Supe Pargana. Which के बदले क्या लिखेंगे? Jagir of Pune and Supe Pargana was bestowed, क्या? Was bestowed upon Maloji Raje by Nizam Shah. तो विच के बदले लिखना, विच जागीर के बदले लिखने का jagir of Pune and Supe Pargana was bestowed upon Maloji Raje by Nizam Shah. बस विच जागीर के बदले लिखना jagir of Pune and Supe Pargana, बाकी यहाँ से पूरा क्वेश्चन उतार देना। चलिए सी वाला देखते हैं। Who fought bravely to save Nizam Shahi, मतलब निजाम शाही को बचाने के लिए किस, किन लोगों ने बहुत ही मजबूती से बहादुर से लड़ाई, लड़ाई लड़ा? तो मलिक अंबर एंड शाहजी राजे। क्या लिखेंगे? हु के बदले क्या लिखोगे? Malik Ambar and Shahaji Raje fought bravely to save Nizam Shahi. Malik Ambar and Shahaji Raje fought bravely to save Nizam Shahi.
चलिए क्वेश्चन नंबर डी देखते हैं। With what did the Adil Shah honour Shahaji Raje? तो मतलब आदिल शाह ने शाहजी राजे को कौन सा टाइटल दिया था? सर लश्कर। तो ठीक है, तो कैसे लिखोगे? The Adil Shah honour Shahaji Raje with the title of Sir Lashkar. क्या लिखोगे? The Adil Shah honour Shahaji Raje with the title of Sir Lashkar. Okay, last का देखिए, why did Shahaji Raje leave Adil Shahi and return to Nizam Shah? तो यहाँ सुना, Shahaji Raje leave Adil Shahi and return to Nizam Shahi because, इसका आंसर देखिए यहाँ पे है, निजाम शाह मदर, निजाम शाह की माँ, अपील टू शिवा शाहाजी राजे, शाहाजी राजे से अपील किया टू रिटर्न टू निजाम शाही, कि आप निजाम शाही में वापस आ जाओ और निजाम शाही की रक्षा करो। ठीक है, तो ये जो आंसर है, why did Shahaji Raje leave Adil Shahi and return to Nizam Shahi, तो लिखना Shahaji Raje leave Adil Shahi and return to Nizam Shahi because Nizam Shah mother appealed to Shahaji Raje to return and save it. तो बच्चों यहाँ पे लेसन नंबर थर्ड मैंने पूरा ख़त्म करवा दिया। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगर अच्छी तरह समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के पास जिसको आप जानते हैं उनको भी ये लिंक भेज दीजिएगा ताकि उन बच्चों को भी ये लेसन अच्छी तरह से याद हो जाए। ठीक है, चलिए, थैंक यू वेरी मच।